हेलो दोस्तो मैं हूँ इसके वर्मा और आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल ट्रिकी जी के एंड मैथ में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम आप लोग को बताएंगे सिमुलतला आवाज से बिद्याले परवियस परिच्छा 2010 का प्रिवियर सियर का कोचन ठीक है दोस्तो पहला कोचन देखते हैं कोसिका सिध्धान्त का परतिपादन किसने क्या था तो दोस्तो एंसिर होगा Robert Hook यानि कि पहली ओप्सन होगा B दूसरा देखते है दोस्ते है फीपल बिच पीपल का बिच रात्री आयात्री खाली स्थान गैस मुक्त करते हैं यानि की वह जो है कारव chamber dioxide guy क्यों सही अंशर होगा हमारा c co2 सिप्ट ह। और अगला कहाचन है तिसरा पॉधे भोजन बनाते हैं क्या जी में भोजन बनाते हैं तो हैं पत्ति में यानि अन्सर ओन्या बी हमारा सही होगा अगला इसलिए होता है कि उसमें पाया जाता है क्या तो उसमें पाया जाता है हरी तिलावाग कशन किया है अगला है प्रस्तित L K L O E D है क्या है तो नीकोटीन है यानि एंसर होगा B हमारा करेक्ट होगा अगला देखते हैं कि एक स्वस्त मनुस का समान रखता चाप कितना होता है तो एंसर है A यानि कि 120 भाई 80 होता है यानि एंसर होगा A अठमा है सेव का खाने योग भाग है तो उसको जो है न मानसल पुसपासन खाते हैं यानि कि एंसर होगा B पुसपासन आगे है गलकोज गलाइकोजन में परिवर्टित होता है तो वह दोस्तो यकरित यानि सही एंसर होगा B यकरित अगला है अमलिय म्रिदा पाई जाती है किस छेतर में तरनाम एवं वर्षा वाले छेतर में यानि सही एंसर होगा C 11 है निमने में से किस परकार के बीज में अनुवान सिकता सुधता होती है तो है दोस्तो परमानित बीज में यानि सही एंसर होगा ए परमानित बीज ठीक है अगला देखते हैं जहारकंड की सबसे बड़ी नदी कौन सी है तो जहारकंड की सबसे बड़ी नदी जो है दमोदर नदी जो है एंसर होगा सही तेरा है विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है तो विश्व का सबसे बड़ा महासागर दोस्तो वे प्रसंत महासागर यानि अंसर होगा सी सही होगा चोदर देखते हैं भारतिय सोतरंतरता संगराम की पहली लड़ाई कब हुई तो हुआ था ठर्दोस संतावन में एनिक एंसर होगा C सही होगा 15 है जारकन में सरवाधिक कौन सी मीटी पाई जाती है तो जारकन में सरवाधिक काली मीटी पाई जाती है नहीं दोस्तों सोरी लेटराइट मीटी पाई जाती है एंसर होगा B हमारा सही अगला देखिए पोंगल तेभार भारत के किस राज में मनाया जाता है तो है दोस्तो तमिल लाडु में है यानि सही अंसर होगा A 17 है जालिया वाला बाग नरसाहार किस अस्थान पर हुआ था तो दोस्तो अमरित्सर में हुआ था यानि सही अंसर होगा हमारा B यानि की अमरित सर आगे है मिनाश्री मंदिर भारत के किस सराज में है तो दोस्तो तमिलाडू में है यानि एंसर होगा सी सही भारत किस महादेश में है तो एसिया महादेश में हमारे भारत है यानि सही एंसर होगा ए अगला है 20 की आदी मानों के द्वारा खोजा गया पहला ध दातु कौन सा है दिमानों के द्वारा खो जागा पहला दातु तामभा होगा यानि अंसर भी सही होगा निमनलिखित में से अगला कोच ने कैसे निमनलिखित में से कौन भारत का मरूस्थल है तो है दोस्तो थार मरूस्थल यानि सही अंसर होगा भी थार मरूस्थल अगला है 22 नियमनलिखित में से कौन करांतिकारी था तो है दोस्तो O.M.ществ सही अंसर होगा C अगला देखते हैं 23 ओजोन परात कौन सी किर्नों को समा लेती है तो कॉस्मिक किर्नों को जो है दोस्तो समा लेती है यानने सही अंसर होगा D अगला है प्रिथिवी की अकृति कैसी है तो प्रिथिवी की अकृति गोल है यानि सही अंसर होगा A अगला कोचन है किस गरह को लाल गरह कहते हैं तो दोस्तो मंगल यानि सही अंसर होगा C मंगल गरह पंचाइती राज कब से प्रणाम हुआ तो दोस्तो अंसर D 1969 अगला है भारत का परधान मंत्री निक्त होने के लिए कम से कम कितनी आयू होनी चाहिए तो दोस्तों 25 निक्त होने के लिए दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन गलत लिखा हुआ है 25 वर्स होगा ठीक है सही अंसर होगा 25 वर्स भारत के परधान मंत्री को निक्त होने के लिए चैए तो कोई सीमा नहीं है लेकिन अगर निक्ती पूछ दिया जाए तो 25 वर्स होगा और राष्ट पति 25 वर्स अगला है 28 कुशन किसी राज में राष्ट पसी सासन बनाए रखने के लिए अधिक्तम अवदी कितना है तो दोस्तो छो माह तक अधिक्तम है यानि सही अंसर होगा हमारा देखिए सही अंसर होगा डी छो माह आगे है गांधी जी ने डांडी मार्च क्यों किया था तो है जो दोस्तो नमक कानून उलंगन को लेकर किये थे यानि सही अंसर होगा C अगला है निम्नलिखित में से कौन सा गरा सूर के सबसे निकट है तो दोस्तो होगा सही अंसर C यानि की बुद्ध है 31 है भारत के विभिन राज्यों के राजभवनों में कौन रहते हैं तो है दोस्तो राजपाल यानि के राज्यों के विभिन राजभवनों में राजपाल रहते हैं सही अंसर होगा D आगे है परधान मंतर अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है तो दोस्तो राष्ट पती को सौंपेगा यानि इस एंसर होगा ए अगला है लोक सभा का अध्याच नहीं सोरी 33 को चन है यहां कि 20 इतिहास की एक जलक नमक पुस्तक किसे ने लिखी तो इधर इसका एंसर है यानि क सही एंसर होगा हमारा वी जवाहरलाल नहरू ठीक है और अगला देखते हैं 34 भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस के संस्थापक कौन थे तो भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस के संस्थापक एंसर होगा सी ए ओ हुम यानि कि सी एंसर सही होगा अगला देखते हैं हिंदी दिवस सुरी गलत लिखा होगा है यहां पर हिंदी दिवस होगा हिंद दिवस नहीं हिंदी दिवस जो है दोस्तों वह 14 सितंबर को मनाया जाता है यानि कि सही एंसर होगा हमारा हिंदी दिवस यानि कि एंसर डी जो होगा करेक्ट होगा अगला देखते हैं कि जर्मनी की राजदानी कहां है तो जर्मनी की राजदानी दोस्तो वो बरलिन है यानि सही अंसर होगा हमारा C बरलिन अगला है कोचन 37 की पिर्थीवी क्या है तो पिर्थीवी जो है एक गरह है यानि सही अंसर B अगला देखते हैं रेगिस्तान में हर्याली वाले भाग को क्या कहते हैं तो हर्याली वाले भाग को मरुद्ध्यान कहते हैं सही अंसर होगा A अगला देखते हैं 49, इरोप के किस भाग में जनसंख्या अधिक है? तो इरोप को जो है, मतलब उत्री भाग में जो है, जनसंख्या सबसे अधिक होगा, यानि अंसर होगा A कि अगला है प्रिये प्रवास पुस्तक के लेखक जो है कौन है तो स्री उप्प स्री उजद्य उपध्याय होगा यानि सही इंसर ए अगला 41 कोचन है कि अमर्नाथ की सराज में है तो है दोस्तों यहां पर दिया हुआ जम्मू कसमीर यानि सही इंसर होगा C, Jammu Kasmir अगला है उत्तर भारत की सब्सें लंबी नदी का नाम क्या है तो है दोस्तो ब्रहमपुत्र यानि कर दो निकर निकर रहाँ सही सर व्यां सर दो कालिदास की सराजा के दर्वार में कभी थें तो कालिदास चंद्रगूप्त प्रथम के दर्बार में जो है कवित है यानिक ज़ह उन्सर छंद्रगूप्त प्रथम अगला है जालियाँ वाला वाला भाग हत्या कांड कभ हुआ तो है दोस्तों सही उन्सर होगा 1919 यानि 13 परहल 2019 सही होगा यानि एंसर C थाकि हम आप लोग के बीच में इसी परकार से वीडियो बनाते रहें